जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। सात बज के पंद्रह मिनट हो गई है, seven fifteen, seven fourteen A M, seven fourteen A M, सत्रह दिसंबर। और S G X Nifty minus में है thirty nine points, two eighty four, forty three points minus में है S G X Nifty, S G X Nifty forty three minus में है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों आज का मेरा मानना है मार्केट, आपको पता ही आज फ्राइडे है। सबसे पहले मैं डाउ जोन्स की बात कर लेता हूँ। जैसा कि आप सबको पता है डाउ जोन्स कल, एक सेकेंड लाइट ऑन कर देता हूँ। जैसा आप सबको पता ही है कि कल डाउ जोन्स माइनस में बंद हुआ है और हमारा एस जी एक्स अभी बयालीस पॉइंट माइनस दिखा रहा है। और ओमिक्रॉन की चिंता काफ़ी बढ़ गई है पूरे विश्व में, काफ़ी बढ़ गई है और बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे हैं, लेकिन फैटल नहीं हो रहे हैं, मतलब कैजुअलिटीज़ नहीं हो रही है, लेकिन हॉस्पिटलाइजेशन काफ़ी बढ़ गया है ड्यू टू ओमिक्रॉन। चिंता की बात है क्योंकि it dis it it disrupts the business activities, क्योंकि कोई भी आदमी बीमार होता है तो उसके काफ़ी काम रुक जाते हैं। भले ही फैटेलिटी नहीं आ रही है, मतलब मौत में तब्दील नहीं हो रहा है ज़्यादा ज़्यादा रेट में, लेकिन कंसर्न की बात है। लेकिन हमने देखा है पास्ट में भी जब जब ये कंसर्न्स अराइज होते हैं तब तब मार्केट एक ऑपोजिट डायरेक्शन में ज़्यादा जाता है। अब आ जाते हैं फ्राइडे की बात। अब करना क्या है, मैं बहुत तेज़ी में नहीं हूँ। मैंने क्या बोला कि टर्न अराउंड ढाई बजे से होगा और मैक्स टू मैक्स मंगलवार तक मैं तेज़ी में रहूँगा, मैक्स टू मैक्स, ये मैंने कल बोला था। लेकिन ओवरऑल मेरा टारगेट वही है सोलह तीन सौ, भले इस महीने नहीं आए तो दस बारह तारीख तक आ जाए जनवरी में, या पंद्रह तक आ जाए, लेकिन आना है। और मैंने आपको डे टू डे बहुत अच्छा कोशिश करके गाइड किया। अब मेरा मानना है कि आज मैं तेज़ी के लिए ही खेलूँगा, भले एस जी एक्स चालीस पॉइंट माइनस दिखा रहा है। I personally feel कि आज मार्केट ऊपर जाएगा। I personally feel कि आज मार्केट ऊपर जाएगा, भले ही आज ये क्या बोलते हैं एस जी एक्स आपको फोर्टी थ्री माइनस दिखा रहा है अभी, अभी सवा सात ही बजी है, अभी तो दिन सवा नौ बजे मार्केट चालू होगा। तो मेरे हिसाब से आज मार्केट तेज़ रहेगा। कहाँ पे जाके रुकावट फेस हो सकती है, एक तो कल के हाई पे थ्री एटी, क्योंकि थ्री एटी मैंने कल भी बोला था। दूसरा जो साइकोलॉजिकल लेवल है चार सौ, जहाँ बहुत सारे कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, तो मैं आज का मैक्सिमम टारगेट 405 का मान के चलता हूँ, 405, 405। अगर उसके ऊपर भी सस्टेन होता तो फिर एक शॉर्ट कवरिंग भी आ सकती है, लेकिन मैं आज पर्सनली तेज़ी करने के हिसाब से ही खेलूँगा। लेकिन तेज़ी करूँगा तो क्या मैं अंधाधुंध तेज़ी करूँगा, क्योंकि ओवरऑल तो मैं मंदी में हूँ चार्ट के हिसाब से, ठीक है। तो आज मेरा स्टॉप लॉस क्या होगा? आज मेरा स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होगा 180। लिख लो आप। कल की क्लोजिंग 248 है, 248 है, 180 मुझे स्क्रीन पर दिखेगा तो मैं बिना सोचे अपने लॉन्ग्स काट लूँगा, बिना सोचे, without giving a second thought, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा वहाँ से एक ट्रैप के हिसाब से क्या होता है, कई बार स्टॉप लॉस को बफर करना ज़रूरी होता है। कल का लो अगर 184 है तो आपका 180 का स्टॉप लॉस खा सकता है, लेकिन अगर आपने 20 पॉइंट का बफर दिया, यानी कि 160 को अगर आप स्टॉप लॉस डाल, 150 को राउंड फिगर को डाल दो, अगर वो भी खाता है तो मार्केट रियल में फिर मंदा है। तो आज का आपका स्टॉप लॉस रहेगा 150, 150। कल की क्लोजिंग थी 248, आज का आपका स्टॉप लॉस रहेगा 150। 150 में फिर इफ्स एंड बट्स मत लगाना, सीधा स्टॉप लॉस को मान लेना इज्जत से, क्योंकि फिर मार्केट बड़ी गंदी खेल नीचे की तरफ खेल सकता है और फिर हमारे वो सब खुल जाएंगे, सोलह तीन सौ, सोलह पाँच सौ सब, ठीक है। तो इस पर भी ध्यान रखिएगा। लेकिन पर्सनली मुझे लगता है आज ज़्यादातर समय शुरुआती कुछ पल थोड़ा सा नीचे रह सकता है, कुछ पल, बाकी major part of the day मुझे लगता है ऊपर ही रहेगा। मेरा तो दिल बोल रहा है शुरुआत में भी नीचे नहीं रहेगा, ये मेरा मन बोल रहा है, मगर ये मार्केट है भाई, कुछ भी हो सकता है। तो मेरी कोशिश है आप लोगों को जितना मुझे थोड़ा बहुत नॉलेज है उतना सलाह दे दूं। मैं रॉन्ग हो सकता हूँ, ये बिल्कुल लिखित है, ये प्रमाणित है कि मैं रॉन्ग ही होऊंगा, ये सोच के ही आप मेरा वीडियो देखिए। आप ये मत सोचिए कि मैं जो बोल रहा हूँ वैसा ही होगा, आप ये सोचिए मैं रॉन्ग होऊंगा, लेकिन अगर मैं राइट हो जाता हूँ तो आपका कुछ भला हो जाएगा, बस। तो याद रखिएगा, DISCLAIMER मेरा लिखा हुआ रहता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिलो द टाइटल, उसको पढ़े बिना वीडियो मत देखिए, गुजारिश है, विनती है। वेबिनार का तो सबको बता ही दिया, कल से वेबिनार रात को स्टार्ट होगी। शुरू की 3-4 क्लास सागर सर लेंगे जो मेरे असिस्टेंट है, उसके बाद आई विल टेक ओवर। तो जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।